गेनहरपूर के मजदूर का राजस्थान में आकस्मिक मौत परी जनों में मचा कोहराम बेरपूर प्रखंड के गेनहरपूर गोंके 25 वर्षी एक मजदूर का राजस्थान में आकस्मिक मौत होने का मामला सामने आया है ग्रामिनों ने बताए कि बीते अश्टानिवार की रातरी में गेनहरपूर वार्ड नमबर दो निवासी नंदलाल पासवान के 25 वर्षी पुत्र गंगाराम पासवान राजस्थान के एक प्लोट में काम कर रहा था इसी दोरान अचानक तबियत बिगरने से उसकी असमाईग मौत हो गई मौत की ख़वर गौव में मिलते ही गौव में शोक की लहर दोर पड़ी वही परीजोनों में कोहराम मच गया ग्रामिनों ने बताए कि वो अपने पिता का एक लोता पुत्र था ग्रामिनों ने बताए कि मिलतक मजदूर की लास को राजस्थान से लाया आर जा रहा है गटना की सूचना पाकर प्रखंड प्रमुक मीना देवी उप्रमुक सुबोद पासवान मुखिया अश्चोक पासवान पंसस प्रतिनी धी मनोज पासवान आदी ने पीडित पडिवार से मिलकर सत्थावना दी मौके पर ग्रामिन राम नंदन पासवान गोडेलाल पासवान समेत कई ग्रामिन मौजूद थे